तो स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं वार्षिक परीक्षा 2021-22 के गणित कक्षा सात का पेपर यहाँ पर असली आ चुका है। यहाँ पर जो 100% रियल पेपर है, अभी अभी स्कूल से आया है। यहाँ पर रट लीजिए इसको, नई पैटर्न पर आधारित है ये। इसमें हम जो क्वेश्चन देखने वाले हैं उनको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप केवल एक बार इनको देख लेंगे, इतनी सरल विधि से मैं आपको इसका आंसर यहाँ पर समझाऊंगा कि आप एक बार में समझ लेंगे तो आप कभी नहीं भूलेंगे। तो यहाँ पर रटना नहीं है आपको, केवल देखते चलिए, आपको देखते ही आपको आंसर याद होते चलेंगे। आइए पेपर को शुरू करते हैं हल करना। यदि कोई डाउट है तो कमेंट में जाकर कमेंट कर देना है, और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सबसे पहले वीडियो मिल सके। आइए पेपर को शुरू करते हैं बिना किसी टाइम के हल करना यहाँ पर। तो देख लीजिए यहाँ पर क्या दिया गया है, इसको अच्छे से पेपर को देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पर दिया गया क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। तो क्वेश्चन हमारा पहला दिया गया यहाँ पर कि माइनस दस और यहाँ पर माइनस यहाँ पर आठ, तो दोनों माइनस के होते हैं, एक से चिन्ह होते हैं, तो आप जानते हैं एक से चिन्ह होते हैं तो जुड़ जाते हैं संख्याएँ, तो एक से चिन्ह वाले जुड़ जाते हैं तो कितने हो जाएंगे, अठारह हो जाएंगे। तो इसका पहले का हमारा आंसर अठारह हो जाएगा क्योंकि इसमें एक से चिन्ह थे। इसके बाद दूसरा वाला देखेंगे, यहाँ पर दस का हमसे एक बटा दो परसेंट पूछा है, तो दस का मतलब होता है गुणा का चिन्ह और यहाँ पर एक बटा दो, एक का यहाँ पर एक का गुणा करेंगे दस में तो दस एक हम कितना हो जाएगा दस, और नीचे लिखा है दो तो दो लिख दीजिए, दो से काट देंगे दस को तो कितना आ जाएगा हमारा पाँच, प्लस का आएगा। तो यहाँ पर इसका हमारा सेकंड वाले का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा दिया है तीसरा, संख्याओं एक दो, यहाँ पर एक एक दो चार तीन दो, मतलब यहाँ पर जो संख्या दी गई है इनका हमसे बहुलक पूछा गया। तो बहुलक मतलब आप खुद जानते हैं, बहु मतलब होता है बहुवचन, बहुवचन मतलब बहुत सी, ठीक है, यानी जो अंक बहुत बार आया हो, ठीक है, जो अंक बहुत बार आया हो उसी को बहुलक कहते हैं। क्या कहा जाता है, बहुलक कहा जाता है। तो यहाँ पर देख लीजिए सबसे अधिक बार क्या आया है, यहाँ पर एक एक कितनी बार आया है, तीन बार, और दो दो कितनी बार आया आपका यहाँ पर चार बार। तो सबसे ज़्यादा बार कौन आया है हमारा, दो आया है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा दो, ऑप्शन नंबर ए में ये आंसर है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौथा। तो चौथे को देख लीजिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर लिखा है क्वेश्चन, तो इसको पढ़ लेते हैं। इसमें लिखा गया है कि एक्स प्लस टू बराबर सेवन, मतलब कि यहाँ पर कितना लिखें कि यहाँ पर सात आ जाए। तो आपको पता है दो तो पहले से ही लिखा हो हुआ है, इसमें कितना लिख दीजिए पाँच, तो पाँच और दो को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा सात, मतलब यहाँ पर जोड़ना है तो पाँच रख दीजिए तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सात। तो किस ऑप्शन में दिया गया हमारा ये, तो ऑप्शन नंबर ये आपका हो जाएगा, ठीक है, दूसरा वाला। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो पांचवा क्वेश्चन दिया गया है दो पूरक कोणों का योगफल कितना होता है। तो ध्यान रखेंगे आप, तो यहाँ पर दो कोण पूछे जाते हैं, एक तो आपसे पूछे जाते हैं पूरक कोण, मैं दोनों का बता देता हूँ आपको, एक तो पूरक होता है, एक संपूरक होता है।
ठीक है, यहाँ पर एक पूरक होता है, एक संपूरक होता है, तो ये दो ही कोण होते हैं और इससे ज़्यादा कोई कोण आता नहीं। तो आप ध्यान रखेंगे इसमें कम अक्षर हैं तो कितने होंगे, नब्बे डिग्री। इसमें आपके ज़्यादा हैं अक्षर तो इसमें कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री। केवल ये दो ही पूछे जाते हैं, या पूरक पूछा जाएगा या संपूरक। तो पूरक में आप जानते हैं कम अक्षर होते हैं तो एक यहाँ पर नब्बे डिग्री, संपूरक में कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नाइन्टी डिग्री। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं छठवां। तो यहाँ पर छठवें क्वेश्चन को देख लेते हैं अच्छे से। तो ये दिया गया हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो इसमें क्या कहा गया है देख लीजिए, एक त्रिभुज में कितने शीर्ष होते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन में ही आंसर दिया गया है, ढंग से देखते चलिए। तो यहाँ पर लिखा है त्रिभुज, त्रि मतलब त्रि, त्रि मतलब आप जानते होंगे, त्रि का मतलब होता है तीन, संस्कृत पढ़ी होगी तो आपने त्रिभुज लिखा है, तो मतलब इसमें तीन लिखा है, क्लियर इसमें दिया गया, तो कितने होंगे हमारे, तीन शीर्ष होंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर सातवां, तो एक सौ चौंसठ, ठीक है, एक सौ चौंसठ के पचास परसेंट, पचास परसेंट मतलब आप जानते ही हैं, पचास परसेंट करेंगे तो पचास प्रतिशत का चिन्ह हटता है तो बटे में आते हैं सौ, काट दीजिए इसको, पचास एकम पचास, पचास दूनी सौ, तो यहाँ पर दो बचा हुआ है, दो से इसे काट देंगे, आपको काटना आता ही होगा, दो अट्ठे सोलह और दो दूनी चार, तो मतलब कितना आ गया हमारा एट्टी टू। तो एट्टी टू इसका आंसर हो जाएगा हमारा, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। जिस प्रकार से निकालते हैं मैंने यहाँ पर बता दिया आपको। अब इसका समझ लीजिए, अगला दिया गया है योज्य प्रतिलोम। तो योज्य प्रतिलोम क्या होता है, योज्य प्रतिलोम का मतलब होता है, प्रतिलोम का मतलब होता है उल्टा, योज्य का मतलब होता है चिन्ह, ठीक है, उल्टा चिन्ह करना। यदि प्लस का चिन्ह है तो माइनस का हो जाएगा, माइनस का है तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर पाँच बटा चार किस, यहाँ पर पाँच बटा सात किसमें लिखा है, चिन्ह बदल दीजिए अकेला, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा हमारा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं नौमा। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया आपका, देख लीजिए नौमा। तो इसको क्या दिया गया है, तो यहाँ पर लिखा वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर वर्ग जानते हैं आप, तो वर्ग मतलब यहाँ पर घात दो होती है। वर्ग मतलब क्या होता है, घात दो। जैसे आपसे पूछा जाता है कि दो का वर्ग बताइए तो आप इस प्रकार से लिखते हैं, या तीन का वर्ग बताइए, मतलब दो बार लिखते हैं उसी को संख्या को। यानी जैसे दो का पूछा दो बार लिखेंगे, तीन का पूछा तो दो बार लिखेंगे, तो दो बार लिखना है। तो दो बार किसमें लिखा है, एक ही चीज़, तो यहाँ पर इसमें देख लीजिए, तो भुजा गुणित भुजा लिखा हुआ है, दो बार लिखा है, तो यही हो जाएगा हमारा वर्ग का क्षेत्रफल। क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। तो इसमें यह दिया गया है एक्स का मान, यहाँ पर एक्स का गुणांक, तो गुणांक का समझ लीजिए, गुणांक कुछ नहीं होता फ्रेंड, गुणांक मतलब यहाँ पर बस का हटा दीजिए तो क्या बचा रह जाएगा हमारा गुणांक। तो बस किसमें पूछ रहे हैं, एक्स में पूछ रहे हैं, तो एक्स के गुणा में क्या लिखा है, गुणा में आप जानते ही हैं, तो यहाँ पर एक्स ये लिखा हुआ है, इसके गुणा में मतलब आगे कितना लिखा हुआ है, तो कितना लिखा हुआ है आपको पता ही होगा, कितना है यहाँ पर चार लिखा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर हमारा तीसरा सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि क्वेश्चन आंसर आपको समझ में आ रहा है तो कृपया इसको वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ इसको आप अपने फ्रेंड्स में शेयर कर सकते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन अगला क्या दिया गया है इसको देख लीजिए। तो अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर, तो यहाँ पर देख लीजिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है।
सही शब्द का चयन करते हुए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, प्रश्न क्रमांक 11 से लेकर 20 तक। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो आप अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पर बेल आइकन को भी दबा देना आपको, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको पहुँच सकते हैं सबसे पहले। तो क्या दिया, वे पद जिनमें बीजीय गुणांक एक जैसे हों क्या कहलाते हैं, ध्यान रखें। अब एक जैसे होते हैं, आप खुद को पता होना चाहिए, तो एक जैसे होते हैं तो क्या होगा, हमारे समान हो जाएंगे, इसकी तो कोई दिक्कत ही नहीं है। त्रिभुज के अंतःकोणों का योग कितना होता है, ये तो छोटे ही चीज़ें होती है, आपको खुद पता होगा कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है। ठीक है, यहाँ पर अगला देखेंगे सभी पूर्णांक और भिन्न कौन सी संख्या होती है, तो यहाँ पर परिमेय संख्याएं होती हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है, जिस मूल्य पर कोई वस्तु खरीदी जाती है, खरीदना मतलब किराए। ठीक है, जैसे आप कोई चीज़ खरीदते हैं या फिर किसी से लेते हैं तो उसे किराया बोलते हैं, मतलब या किराए पर लेते हैं, किराया वगैरह जानते हैं, तो इसी प्रकार से उसे बोलते हैं किराए। क्या बोलते हैं, किराए। ठीक है, तो इसका हमारा आंसर हो जाएगा किराए मूल्य। इसके बाद जिस त्रिभुज की प्रत्येक भुजा की माप समान हो, समान हो भैया तो समान मतलब इसमें समान में सम ले लीजिए, सम भुजा मतलब आप जानते ही हैं तो भुज हो जाएगा। ठीक है, तो भुज या सम, समभुज या समबाहु। ठीक है, तो इसका हो जाएगा समबाहु। इसमें सम दो ही लिखा है, मतलब इसमें दो भुजाएं बराबर होंगी, तो हमें केवल सभी भुजाएं बराबर किसमें हुई, समबाहु में। इसके बाद समकोण के सामने वाली भुजा को क्या कहा जाता है, तो कर्ण कहा जाता है। ये तो आपको याद ही रखना पड़ेगा फ्रेंड। इसके बाद जिन रेखाओं को आगे बढ़ाने पर आपस में मिलती नहीं हैं, तो जैसे दो रेखाएं हैं एक दूसरे को ऐसे बढ़ाते जाओ तो ये दूसरे को मिलेंगे नहीं। जैसे सड़क देखी होगी तो आपने, तो सड़क ये कभी भी इस लाइन से इस लाइन पे मतलब क्रॉस नहीं होती, घर की दीवारें होती है तो एक दूसरे को टच नहीं करती हैं, तो उसे बोलते हैं समांतर रेखाएं। क्या बोलते हैं, समांतर रेखाएं। अब ये तो आप समझते ही हैं छेदी, छेदी मतलब छेद कर दें तो वो तो वैसे ही नहीं होंगी, एक समांतर हो ही नहीं सकती, मतलब एक दूसरे को काटेंगे हंड्रेड परसेंट, क्योंकि छेद कर रही हैं यहाँ पर, तो ये वाला हमारा गलत हो जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा, समानांतर। अगला क्वेश्चन दिया गया है, एक समीकरण में दोनों पक्षों में व्यंजकों का मान होना चाहिए। कैसा होना चाहिए दोनों व्यंजकों में, तो यहाँ पर ध्यान रखिए समान होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर मतलब जो बराबर में है यहाँ पर मान रखेंगे तो समान होना चाहिए, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा समान। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, बीसवां हमारा, तो बीसवां यहाँ पर देख लेते हैं, तो बीसवां यहाँ पर दिया नहीं गया फ्रेंड, तो बीसवां इक्कीसवां देखते हैं। यहाँ पर बीसवां गलती से यहाँ पर छूट गया है, तो इसको इक्कीस से देखते हैं हम। इक्कीस में क्या दिया गया है आपका, इक्कीस से लेकर तीस तक दिए गए सत्य असत्य, तो इनको देख लीजिए किस प्रकार से हल करना, हल के हल हो जाएगा आपको यहाँ पर। तो देखते चलिए, मैं आपको बताते चलता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर दो माइनस के चिन्ह हैं, जब दो माइनस के चिन्ह आते हैं एक साथ तो ये दोनों प्लस हो जाते हैं, ध्यान रखेंगे पास पास में हो तो।
ठीक है, एक से होते हैं तो प्लस होते हैं, अलग अलग होते हैं तो माइनस हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये हो गया है प्लस, तो बिल्कुल सही है, ये हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है बाईसवां, इसका हमसे पूछा है, यहाँ पर गुणा का चिन्ह लगा, पाँच से काट देंगे तो सात बार कटेगा, सात से चार में गुणा कर देंगे तो अट्ठाईस आ जाएगा, तो ये दूसरा भी सही हो जाएगा। इसके बाद क्या लिखा है, प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याओं का माध्य तीन होता है। तो प्राकृतिक संख्या प्रथम पांच मतलब गिनती प्राकृतिक संख्या एक से स्टार्ट होती है, तो एक यहाँ पर लिख सकते हैं आप। तो ये प्राकृतिक संख्या कोई, इनका योग करेंगे तो कितना आएगा आपका, तो यहाँ पर पंद्रह हो जाएगा योग, योग पंद्रह होगा, कितनी संख्या है ये पाँच, पाँच से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा तीन, तो ये सही हो जाएगा हमारा। तो पहला सही है, दूसरा और तीसरा सही हो जाएगा। दो अधिक कोणों का योग संपूरक हो सकता है, तो ध्यान रखेंगे अधिक कोण आप जानते ही हैं, अधिक कोण वे कोण होते हैं जो बाहर बनते हैं, तो ये भी क्लियर आपका, ठीक है, यहाँ पर क्लियर होना चाहिए आपका। दो कोणों का जो योग होता है, दो अधिक कोणों का, दो अधिक कोण संपूरक हो सकते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे दो अधिक कोण संपूरक होंगे या नहीं होंगे ये तो आपको खुद पता होगा। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, असत्य। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि दो रेखाएं एक दूसरे को एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं तो शीर्षाभिमुख कोण हमेशा समान रहते हैं, तो यह सत्य हो जाएगा। इसके बाद किसी त्रिभुज का कोई बाह्य कोण एक सरल रेखा को हो सकता है, सरल रेखा नहीं हो सकता, क्योंकि सरल रेखा मतलब ऐसी सीधी लाइन नहीं हो सकती है। इसके बाद यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखेंगे लाभ प्रतिशत का, तो ये सही हो जाएगा हमारा, लाभ परसेंट का सूत्र होता है। यहाँ पर माइनस एक, यहाँ पर परिमेय संख्या है तो बिल्कुल सही है, ठीक है। इसके बाद दिया है एक वृत्त का क्षेत्रफल के चारों ओर, ठीक है, की दूरी को परिधि कहते हैं या परिमाप कहते हैं, तो बिल्कुल सही हो जाएगा, परिधि और परिमाप समान है। इसके बाद ये देख लीजिए दोनों माइनस के हैं तो जुड़ जाएंगे यहाँ पर, लेकिन चिन्ह का का आएगा माइनस का, तो यहाँ पर ये माइनस का चिन्ह हटा दिया, इसके लिए ये असत्य हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं इकतीस से, ठीक है, यहाँ से इकतीस से क्वेश्चन देखते हैं हल करना। यहाँ पर तीस तक तो हो चुके थे, तो इकतीस का देख लीजिए सही जोड़ी में मिलानी है। तो यहाँ पर देख लीजिए आयत का क्षेत्रफल, आयत मतलब अलग अलग भुजाएं होती हैं, तो लंबाई गुणे चौड़ाई होती है। परिमाप यहाँ पर वर्ग मतलब परिमाप, परिमाप मतलब चारों भुजाओं का योगफल, तो वर्ग किसे कहते हैं जिसकी चारों भुजाएं बराबर हों, तो चारों भुजाएं बराबर होंगी तो जोड़, सभी को जोड़ दोगे तो चार गुणित भुजा हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर चार गुणित भुजा, तो यहाँ पर पहले का आपको यहाँ पर इससे मिला दीजिए, दूसरे को यहाँ इससे मिला दीजिए। वृत्त का क्षेत्रफल आप जानते हैं पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। वृत्त की परिधि कितनी होती है टू पाई आर, यहाँ पर ये आपको पता है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, तो इनको अच्छे से याद कर लीजिए आप, ठीक है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन हमारा दिया गया है, यहाँ से हम लॉन्ग क्वेश्चन को हल करना देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए छत्तीस से लेकर पैंतालीस तक आपके लॉन्ग क्वेश्चन आने वाले हैं, तो यहाँ पर इतने ही आप याद कर लीजिए। तब तक आपके अगले वीडियो में मैं दूसरे वाले क्वेश्चन है उनको सोल्यूशन लेकर आ रहा हूँ बहुत ही सरल तरीके से, तो इनको तो देख ही लीजिए आप। यहाँ पर घटाना है तो घटाना है तो यहाँ पर देख लीजिए पहले से ही एक माइनस चिन्ह लगा है, यहाँ पर दो, तो हमने बताया था अभी हाल आपको कि एक से चिन्ह अगर होते हैं फ्रेंड्स तो एक से चिन्ह वाले जुड़ जाते हैं, अलग अलग चिन्ह वाले घटते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों जुड़ जाएंगे, पाँच और दो कितने हो जाएंगे सात, लेकिन चिन्ह का का है माइनस, तो माइनस ही रहेगा। इसी प्रकार इसको देख लीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ है ये बारह एक्स वाई और यहाँ पर लिखा है छः एक्स वाई, तो दोनों जुड़ जाएंगे तो अठारह एक्स वाई हो जाएंगे, पर चिन्ह का का आएगा माइनस का, ठीक है।
ये अगला क्वेश्चन देखते हैं। लेकिन यदि गुणा का चिन्ह लगा होता है दोनों के बीच में तो माइनस और माइनस प्लस हो जाते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है यहाँ पर, इनका योगफल निकालना है। तो यहाँ पर अलग अलग चिन्ह दिए गए हैं, अलग अलग चिन्ह दिए होते हैं तो माइनस का चिन्ह आता है, एक से चिन्ह दिए हो तो प्लस का चिन्ह आता है जब कोष्टक लगाओ तो माइनस हो गया। यहाँ पर नीचे एक सी संख्या होती हैं तो उसे एक बार लिख लिया जाता है, ऊपर लिखा है तो घटा दीजिए आराम से। ग्यारह में से पाँच जाएंगे तो कितने बचेंगे हमारे छः, काट दीजिए तो तीन बटा कितना आ जाएगा दो। इसके बाद अगले क्वेश्चनों का सोल्यूशन हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।